खाओ खाओ राहूल अगलेद मेरा मूग क्या देख रहा है योगी जी तुम भी खाना शुरू करो सिभरास सिंग जी तुम भी खाओ मौधी जी आज आज आपने हमें दावत पे बुलाया तो हम तो समझे अच्छे अच्छे पकबान बनाओगे आप लेकिन आपने तो ये मिर्ची का अचार और आम का अचार हमारे सामने रख दिया मौधी जी ये मिर्ची का अचार मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है देखो राहूल जो मुझे से बन पड़ा भो तुमको मैं गिला रहा हूँ अगर मिर्ची का अचार तो मैं पसंद रहीं है खाना लो ये आम का अचार खालो मौधी जी मुझे आम का भी अचार खाना पिल्कुल पसंद नहीं है तो राहूल इसमें मेरी तो कोई गलती है नहीं मैंने आम का भी अचार तुमारे सामने रखा मिर्ची का भी अचार तुम्हारे सामने रखा अगर मैं और कोई पकबान भी तुम्हारे सामने रख दूँगा क्या पता बो भी तुम्हें पसंद ना हो इसलिए राउल तुम हैसा करो अचार को जोड़ो खाली रोटी खालो लेकर मोधी जी एक बात मैं आपको साबसाब बताऊँ आपको कोई सब्जी तो बनाना चाहिए थी आपने रोटी और आम का अचार और मिर्ची का अचार सामने रख दिया अगर कोई दावत खिलाओ तो मन से खिलाओ अब ये क्या अचार लाके तुमने रख दिया योगी जी आप भी बेबालतू की बात करते हो ये आम का अचार ये मिर्ची का अचार मुझे फिरी में तो मिल नहीं गया है बजार से अच्छी कीवत में खरीद के लाया हूँ मैं अगर मैं तुम लोगों को सबजी खिलाता तो सबजी भी तो पैसे से ही बनती और ये पैसे से आम का अचार खरीद के लाया हूँ खाओ इसे कहीं फिरी में अचार दोड़ी लिया है हमें वैसे मोदी जी एक बात कहूँ आम का अचार तो मुझे बहुत पसंद है पानी है क्या नहीं रहो लेन गलासों में पानी नहीं है चाए चाए अगर तुम लोगों को अचार खाना पसंद नहीं है तो चाए पीलो मेरे हाथ की मैंने अपने हाथ से चाए बनाई है गलास में रखी वी ए पीलो सिवरा सिंग जी आप तो चुपचाप बैटियो कुछ बोली नहीं रहे हो कुछ तो बोलो मौधी जी क्या बोलू मैं मैं तो आप रोटी के साथ चाय पीऊंगा क्योंकि मुझे भी यह चार खाना पसंद नहीं है और आपने पताया के गिलास में चाय रखी भी है